Hello everyone, welcome back to our channel bond with kids. आज हम इस वीडियो में LKG एंड UKG के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ओरल एग्जाम टर्म 2 2024 के लिए एक हिंदी का जो पेपर है, ओरल टेस्ट का आप सैम्पल पेपर इसे बोल सकते हैं, वो देखेंगे किस तरीके के क्वेश्चंस आप प्रिपेयर करा सकते हैं उनके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये क्वेश्चन, आप बच्चों को घर पे ज़रूर तैयार कराएँ। इनकी तैयारी के बाद उनका जो हिंदी का ओरल टेस्ट है उसकी प्रिपरेशन आप मान के चलिए पूरी हो जाएगी। तो let's start the video. Video अगर अच्छी लगे तो लाइक करें और हमें मोटिवेट करें। Okay, see the first question, स्वर सुनाओ। तो स्वर सुनाने का मतलब है पहले तो बच्चों को पता होना चाहिए कि स्वर कौन से होते हैं। तो LKG एंड UKG के बच्चे हैं, टर्म टू दे रहे हैं, तो डेफिनेटली उन्हें पता होता है स्वर कौन से होते हैं। अ, आ, ई, ये वाले, ठीक है। तो ये उन्हें अह तक सुनाने हैं। ये हो गया पहला क्वेश्चन। ये एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, चाहे LKG में हो बच्चे या UKG में, दोनों ही क्लासेस के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ अ से अनार, आ से आम भी उनसे पूछा जा सकता है कि स्वर सुनाओ और उनके साथ उनसे जो चीज़ें हैं उनके नाम भी बताओ। जैसे अ से अनार सुनाओ, इस तरीके से। तो अ, आ, ई, ई नहीं, उन्हें अ से अनार, आ से आम, छोटी से मिली, इस तरीके से सुनाना है। चैनल पे बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएँगे जिनकी हेल्प से आप बच्चों को ओरल करा सकते हैं, तो वो भी आप देख सकते हैं इन सारे ओरल एग्जाम्स के लिए। व्यंजन सुनाओ, तो व्यंजन कौन से होते हैं? क से लेके जो हमारे ज्ञ तक चलते हैं। इसमें सीधा क ख ग इस तरीके से भी पूछ सकते हैं, क की जो लाइन है वो भी पूछ सकते हैं, ट की लाइन पूछ सकते हैं, प की लाइन पूछ सकते हैं। तीन तरीके के जो श हैं, हमारे जो श, श, स हैं, उनसे कौन से शब्द होते हैं, इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो सिर्फ बच्चों को एक राइमिंग की तरह ना सिखाकर उन्हीं में से क्वेश्चंस पुटअप करके आप अलग-अलग तरीके से चीज़ें सिखाइए, क्योंकि ये फाइनल एग्जाम की ओरल के लिए हम तैयार कर रहे हैं। प से दो शब्द बनाओ। यहाँ पे मैंने प सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पे दिया है। यहाँ पे हो सकता है कि उनसे री से दो शब्द पूछ लें, आ स्वर से दो शब्द पूछ लें, ल जो व्यंजन है उससे दो शब्द पूछ सकते हैं, ठीक है, कोई भी हो सकता है। यहाँ पे हमने सिर्फ यहाँ पे पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस डिस्कस करना है, इसलिए मैंने यहाँ पे प लिखा है। रंगों के नाम बताओ, तो रंगों के कोई भी पांच रंग कम से कम आप उन्हें सिखा सकते हैं। हरा, लाल, सफ़ेद, नीला, काला, भूरा, गुलाबी, इस तरीके से। सप्ताह में दिनों के नाम सुनाइए, तो दिनों के नाम मंडे ट्यूसडे को उन्हें हिंदी में सुनाना है, तो उन्हें आना चाहिए सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार या गुरुवार भी बोलते हैं, शुक्रवार, शनिवार और रविवार या इतवार, ठीक है? इसी चीज़ को दूसरे तरीके से भी क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि सोमवार के बाद कौन सा दिन आता है? मंगलवार। बुधवार के बाद कौन सा दिन आता है? कौन से दिन आपकी छुट्टी रहती है? इस तरीके से भी क्वेश्चन को पूछा जा सकता है। दो फलों के नाम बताइए तो कोई भी दो फल हो सकते हैं, पाँच फल भी हो सकते हैं तो फलों के नाम आप उन्हें सिखाइए, जैसे आम, केला, संतरा, सेब, अनानास, अनार, इस तरीके से अमरूद। और उसके साथ उनके रंग भी आप उन्हें सिखा सकते हैं, क्योंकि कई बार पूछ लेते हैं कि पीले रंग का जो फल होता है उसका क्या नाम है, ठीक है, आपका जो पसंदीदा फल है उसका क्या नाम है। इस मौसम में जैसे सर्दी है या गर्मी है, इसमें सबसे ज़्यादा मार्केट में जो फल आ रहे हैं, दो उनके नाम बताइए। इस तरीके से लाल रंग का जो फल है, ऐसा फल जिसमें गुठली मिलती है, इस तरीके से भी क्वेश्चन को घुमा के पूछा जा सकता है। दो पक्षियों के नाम बताइए, ठीक है, दो पक्षियों के नाम, तो दो पक्षी बर्ड होते हैं जो भी, उनके नाम उन्हें हिंदी में बोलने हैं। तो कबूतर हो गया, कौवा हो गया, मोर हो गया, ठीक है, मैना हो गई, तोता हो गया, ये कुछ आम नाम हैं जो उन्हें आप कम से कम पाँच पाँच सिखा दीजिए। शरीर के पाँच अंगों के नाम बताओ, ठीक है, तो बॉडी पार्ट्स को हिंदी में उन्हें बताना है। तो हिंदी में जब हम बॉडी पार्ट्स के नाम उन्हें सिखाएँगे तो सबसे पहले आप बाल, ठीक है, उंगलियाँ, छाती, हाथ, टांग, पेट, कान, जीभ, ठीक है, आँखें, नाक, इस तरीके से आप उन्हें सिखा सकते हैं। तीन वर्ण वाले शब्द बताओ, तीन वर्ण वाले जिसमें तीन आते हैं, जैसे क, म, ल, तो ये हो गया तीन वर्ण। कमल, इसमें दो वर्ण पूछे जा सकते हैं, कई बार चार वर्ण भी पूछे जा सकते हैं, जैसे अदरक, ठीक है, अमरूद, मगरमच्छ, इस तरीके से भी पूछे जा सकते हैं। तो जहाँ तक उनके सिलेबस में है, जहाँ तक, क्योंकि UKG में फाइनल में सारी मात्राओं के जो शब्द हैं, जो रीडिंग है वो आ चुकी होती है, LKG में है, तो हो सकता है कि कुछ ही मात्राएँ उन्हें सिखाई जाएँगी और सारे जो ये व्यंजन हैं वो सिखाए जाएँगे और सिंपल व्यंजन की रीडिंग उन्हें बताई जाएगी, जैसे कमल, घर, पर, ठीक है, इस तरीके से जो भी आम शब्द होते हैं, दो दो तीन तीन, रथ, चल, रात, मत, कर, इस तरीके से। तो जितना उनके सिलेबस में है, ये मैंने थोड़ा सा लेवल हाई करके ही बता रही हूँ, क्योंकि UKG के फाइनल एग्जाम्स की तैयारी हम करवा रहे हैं इस पेपर के थ्रू, वीडियो के थ्रू। एंड अगेन आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक कर दीजिए, जिससे कि हम मोटिवेट हो सकें, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरीके के ओरल के और भी बहुत सारे वीडियोस आपको चैनल पे मिल जाएँगे जो आप देख सकते हैं। राष्ट्रीय ध्वज में कितने रंग होते हैं? तो राष्ट्रीय ध्वज जो हमारा तिरंगा है, ठीक है, उसमें तीन रंग होते हैं। ये तो हो गया सिंपल आंसर कि तीन रंग होते हैं। रंग कौन कौन से होते हैं? केसरिया, सफ़ेद और हरा। तो ये तीन जो रंग हैं, उनके नाम बच्चों को आने ही चाहिए। साथ में जो हमारे तिरंगे में बीच में जो चक्र बना हुआ है, अशोक चक्र, उसका क्या रंग होता है? नीला रंग होता है। उसमें कितनी तिल्लियाँ होती हैं? चौबीस होती हैं, ये भी उन्हें पता होना चाहिए। साथ में दिवाली होली पर दो पंक्तियाँ बताओ। दिवाली दीपों का त्योहार है, दिवाली पर हम लक्ष्मी पूजन करते हैं। होली जो है ये रंगों का त्योहार है। होली पर पहले दिन होली का दहन मनाया जाता है। ठीक है, इस तरीके से आप जो दो दो पंक्तियाँ सिखा सकते हैं। इसके साथ ही स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस, इन्हें भी उन्हें पता होना चाहिए कि स्वतंत्रता दिवस कब मनाते हैं, गणतंत्र दिवस हम कब मनाते हैं। ठीक है, सुबह क्या दिखाई देता है, सूरज या चाँद? तो ये optional question, MCQ based question कि सुबह आपको क्या दिखाई देता है, सूरज या चाँद? तो इसमें से आंसर है सूरज। इसी को दूसरे तरीके से पूछ सकते हैं, रात को क्या हमें नहीं दिखाई देता है, ठीक है, और रात को क्या दिखाई देता है, आसमान में क्या दिखाई देता है, ठीक है, बारिश जब होती है तो उस आ, मौसम को क्या कहते हैं, इस तरीके से। अपने बारे में पाँच वाक्य, जो माई सेल्फ है, इंग्लिश में ईवीएस में जो बच्चे करते हैं उसी को हिंदी में। तो सबसे पहले मेरा नाम ये है, मैं इस कक्षा में पढ़ता हूँ, मैं इस स्कूल में जाता हूँ, मेरे इतने भाई बहन हैं, उनके नाम बता सकते हैं, मेरी माँ का नाम क्या है, पिता का नाम क्या है, ठीक है, और मैं यहाँ रहता हूँ। और उसके बाद अपनी जो हॉबीज़ हैं, जो भी आपकी, वो आप बता सकते हैं, ठीक है। एक कविता सुनाओ, अगेन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर साल आता है कि एक राइम आपको सुनानी ही सुनानी है आपके सिलेबस में जो भी दी हुई है उसके अकॉर्डिंग। ओ की मात्रा वाले दो शब्द बताओ। अब यहाँ अगेन मैं कहूँगी आपको, मैंने सैंपल ही ये क्वेश्चन लिया है। ओ, औ की मात्रा के पूछ सकते हैं, छोटी ई की मात्रा के पूछ सकते हैं, छोटे ऊ के मात्रा के शब्द पूछे जा सकते हैं, औ की मात्रा के पूछे जा सकते हैं, री की मात्रा के पूछे जा सकते हैं, क्योंकि हर एक जो मात्रा है कम से कम दो दो शब्द तो उन्हें सिखाए होते हैं और जितना भी उन्हें सिलेबस में सिखाया है आप उसके अकॉर्डिंग भी उन्हें सिखा सकते हैं, ठीक है। तो ओ की मात्रा के दो शब्द उन्हें बोलने हैं जो भी उनको सिखाए गए हैं, जो उनको आते हैं। यहाँ पे बच्चे ओ और औ में कंफ्यूज होते हैं, तो औ नहीं ओ है, ठीक है। तो ओ की मात्रा से उन्हें दो शब्द बोलने हैं, जैसे जोकर, ठीक है, नौकर, इस तरीके से। लोकर। किसान क्या चलाता है, हल चलाता है कि बंदूक? अगेन ऑप्शनल क्वेश्चन है, एमसीक्यू बेस्ड। किसान, किसान जो है वो हल चलाता है। ऐसे ही डाकिया क्या बांटता है, तो डाकिया पत्र बांटता है। जो भी हमारे हेल्पर्स हैं, ठीक है, उनके बेस्ड ऑक्यूपेशनल ये जो क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं, हिंदी में भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अपने प्रिय मित्र का नाम बताओ, ये एक हैबि हॉबी का क्वेश्चन हो सकता है, पर्सनल इंटरेस्ट का क्वेश्चन है। ये हमेशा जब भी आप बच्चों को कराएं इस तरीके के क्वेश्चन हमेशा कराएं। आप मेरे जितने भी वीडियोस देखते हैं उनमें बच्चों के favourite fruits, favourite subjects, favourite जो भी उनकी कलर्स है, इनके बेस्ड क्वेश्चन हमेशा आपको मिलता है। ये इस तरीके के क्वेश्चन ओरल में हमेशा आपको पूछने ही हैं, जिससे कि क्या होगा, उनका जो ओरल जो एग्ज़ाम है, जो टेस्ट है, उसमें वो बोर नहीं होते हैं। एक तो उनको अच्छा लगता है, प्लस उनके भी जो चॉइस बेस्ड क्वेश्चंस हैं, ठीक है, कि उनको अपने बेस्ट फ्रेंड का नाम बोलना है तो तीन चार में से उन्हें अपना बेस्ट चूज करना है, तो इस तरीके से उन्हें आना ही चाहिए। उनका फेवरेट मौसम, फेवरेट फल, इस तरीके से। पत्ते किस रंग के होते हैं? तो पत्ते हरे रंग के होते हैं, तो उन्हें पत्तों का कलर पता है। जैसे इंग्लिश में बोलते हैं कि ग्रीन होते हैं, तो उनको पता होना चाहिए कि उसी ग्रीन को हिंदी में हरा कहा जाता है, ठीक है। एक चिड़िया होती है तो पांच क्या होंगी? चिड़िया, ठीक है, चिड़िया होंगी। एक ताला होता है, पांच क्या होंगी? पांच क्या होंगे? पांच ताले होंगे, ठीक है, ले होंगे। लिंग बदलना है, लड़का लड़की, माता पिता, ठीक है, इस तरीके के लिंग बदलने के। इसके अलावा उनको अगर विलोम शब्द सिखाए गए हैं, जैसे दिन का बन जाएगा रात, तो उन्हें ये जो हल्के वाले हैं, खुला बंद, ऊपर नीचे, इस तरीके के जो हैं क्वेश्चंस, वो भी आप ओरल में बच्चों से पूछ सकते हैं। तो ये आज का हिंदी का फाइनल टर्म के लिए एक ओरल टेस्ट का सैम्पल पेपर था। आई होप आपके लिए यूजफुल रहा होगा। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much for watching.